Hello everyone, Aarti kitchen studio में आप सबका स्वागत है। तो आज हम Aam Ke Ras और ghewari बना रहे हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ दो आम ले लिए हैं। अब इसे हम छील के कट कर लेंगे। अब ये हमारा पेस्ट बनके तैयार हो चुका है। तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे क्योंकि वह बहुत गाढ़ा है अभी। इसे अच्छे से हम मिला लेंगे। और यहाँ मैं एक कटोरी ना अलग निकाल के रख रही हूँ। इसमें मैं शुगर फ्री की गोली डाल दूँगी और ये वाले में मैं शुगर डाल दूँगी। तो एक कटोरी मैंने इसमें शुगर डाल दी। मैंने ये पूरी एक कटोरी डाल दिया है इसमें। तीन कटोरी करीब ये बना था, तो मैंने इसमें एक कटोरी शुगर डाल दी है। इसके बाद इसमें मैं थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दूँगी, ज़्यादा नहीं, हल्का सा डालेंगे। अब ये हमारा आम रस बन के तैयार हो चुका है। तो अब इसे हम फ्रिज में रख देंगे। और जो एक कटोरी बची है इसे मैं शुगर फ्री डाल दूँगी। आठ दस करीब टेबलेट थी इसमें, और इसे हम मिला लेंगे। अब यहाँ हमने ghewari बनाने के लिए तीन कटोरी करीब गेहूँ का आटा ले लिया है। इसमें आधी चम्मच करीब नमक डाल दिया है। उसके बाद इसमें मैं थोड़ा सा चावल का आटा दो चम्मच करीब ऐसा डाल दूँगी। अब इसे हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के मिलाते जाएँगे।
क्योंकि इसमें गुठलियाँ बन जाती है तो इसका हम पानी धीरे धीरे जा डाल के ही इसे मिलाएँगे। तो ये इस तरीके से पेस्ट बन चुका है इसका। जैसे डोसे का बैटर बनता है ना, उसी तरीके से बनाएँगे।
अब
हम यहाँ घीवारी, हम लोग घीवारी बोलते हैं इसे, बनाने के लिए इसे मैंने अमरूद के पत्ते ले लिए हैं। आप चाहे तो आम के भी पत्ते ले सकते हैं और इसे फोल्ड करके ऐसा पिन लगा दिया है या टूथपिक भी लगा सकते हैं। तो ये बन गया है। अब इससे हम घी लगा देंगे और इसे फैला देंगे।
अब यहाँ हम घी
पत्ते से अच्छी तरीके से फैला देंगे और फिर यहाँ ये पेस्ट डाल देंगे और इसे हम पत्ते की सहायता से इसे मिला लेंगे, अच्छे से फैला देंगे। इस तरीके से इसे फैलाना है। बस ऐसे फैलाते जाएँगे और एक एक करके ऐसे ही बनाएँगे। इसके बाद इसमें हम ऊपर से घी डाल देंगे और उसे फैला देंगे अच्छे से। थोड़ी देर इसे हम सेकने देंगे नीचे से। सेकने के बाद इसे हम निकाल लेंगे। ये जल्दी निकल जाते हैं और इसे फिर पलटा के दूसरे तरफ़ से भी सेक लेंगे। तो ये आज का हमारा Aam Ke Ras और ghewari बनके तैयार हो चुकी है। तो आज की हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स करके बताइए। और ये खाने में बहुत ही soft होते हैं, मुंह में डालते से ही घुल जाते हैं। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए। तो मिलते हैं अगले रेसिपी के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।